नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel पर। आज के इस वीडियो में हिंदी के हम लोग इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखेंगे जो कि आपके बीएसएफ एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट हैं। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोगों से एक बात कहना चाहूँगा कि जिन दोस्तों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और पास में जो बेल आइकन होता है उसको भी जरूर दबा लें। चलिए शुरू करते हैं। आज के सेशन में पहला क्वेश्चन है, सहानुभूति का जो संधि विच्छेद होता है वो क्या होता है? चार ऑप्शन दिए गए हैं। तो सहानुभूति का संधि विच्छेद हो जाएगा ऑप्शन बी सहान धनभूति। अगला है महाकाव्य में कौन सा समास है? तो महाकाव्य में समास हो जाएगा ऑप्शन ए अव्ययी भाव समास। कौन सा हो जाएगा? अव्ययी भाव समास। अगला है, देख लेते हैं ये वाला क्वेश्चन छोड़ते हैं, बाकी के देख लेते हैं। गुरु के समीप रहने वाला विद्यार्थी जो होता है वो क्या कहलाता है? देखिए जो गुरु के समीप रहता है वो विद्यार्थी कहलाता है अंतेवासी। क्या कहलाता है? अंतेवासी। अगला है जिसके पास कुछ ना हो, तो जिसके पास कुछ ना हो उसके लिए एक शब्द क्या होता है? ऑप्शन बी आकिंचन। क्या होता है? आकिंचन। अगला है जो सब कुछ जानता हो, जो सब कुछ जानता हो उसके लिए एक शब्द क्या होता है? उसके लिए होता है ऑप्शन सी सर्वज्ञ। नेक्स्ट है जिसका ज्ञान इंद्रियों द्वारा ना हो सके तो वो क्या कहलाता है? वो कहलाता है ऑप्शन डी अगोचर। क्या कहलाता है? अगोचर। जो बीत चुका है तो वो क्या कहलाता है? तो जो बीत चुका है वो कहलाता है ऑप्शन बी अतीत। अगला है अंक का पर्यायवाची क्या होता है? अंक का पर्यायवाची होता है, तो देखिए अंक का पर्यायवाची क्या होता है? अंक का पर्यायवाची होता है ऑप्शन डी संख्या। नेक्स्ट है अभ्यस्त का पर्यायवाची क्या है? तो अभ्यस्त का पर्यायवाची होता है ऑप्शन सी आदि। नेक्स्ट है अरण्य का पर्यायवाची क्या होता है? अरण्य का जो पर्यायवाची होता है वो होता है ऑप्शन ए कानन। असुर का समानार्थी क्या होगा? असुर का समानार्थी हो जाएगा ऑप्शन सी राक्षस। आनंद का पर्यायवाची क्या होगा? चार ऑप्शन दिए गए हैं।
तो चा आनंद का पर्यायवाची हो जाएगा option D Pramod. Option D is right answer. अगला है अंगीठी का तत्सम शब्द क्या है? अंगीठी का तत्सम शब्द होता है ऑप्शन सी अग्निष्ठिका। अंगूठी का तत्सम शब्द क्या होता है? अंगूठी का तत्सम शब्द होता है ऑप्शन ए अंगुष्ठिका। नेक्स्ट है अधजल गगरी छलकत जाए, कहावत का जो सही अर्थ होता है वो क्या होता है? वो होता है ऑप्शन सी अल्प ज्ञान का प्रदर्शन। अल्प ज्ञान का प्रदर्शन। अगला देख लेते हैं क्वेश्चन, यथार्थ का विपरीतार्थक शब्द क्या है? तो यथार्थ का विपरीतार्थक शब्द है ऑप्शन बी आदर्श। निम्न में कौन सूर्य का पर्यायवाची है? तो सूर्य का पर्यायवाची होता है ऑप्शन डी दिव्यांशु। देखिए निर्देश दिया गया प्रश्न संख्या 25 से 27 के लिए। निम्नलिखित प्रत्येक वाक्य के नीचे चार प-, चार विकल्प दिए गए हैं, उनमें कोई एक विकल्प दिए गए वाक्य का शुद्ध रूप है, उसका चयन करना है। जिसमें क्वेश्चन है झूठा गवाही मत देना, इसका शुद्ध रूप क्या होगा? तो उसका शुद्ध रूप हो जाएगा ऑप्शन बी झूठी गवाही मत देना। इसका शुद्ध रूप क्या हो जाएगा? झूठी गवाही मत देना। बचपन से हमने हिंदी बोला है, तो इसका सही रूप क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए बचपन से हमने हिंदी बोली है। अगला है उसने नौकरी छोड़ दिया, इसका सही रूप क्या होगा? ऑप्शन ए उसने नौकरी छोड़ दी। संग्राम तथा करबला किसकी नाट्य कृति है? तो ऑप्शन ए प्रेमचंद्र। निहार किसका काव्य संग्रह है? तो निहार काव्य संग्रह होता है option A, option A Mahadevi Verma का काव्य संग्रह निहार, महादेवी वर्मा। गोपाल में कौन सा समास है? तो गोपाल में समास हो जाएगा ऑप्शन बी बहुव्रीहि समास। अगला है कनक कनक सॉरी कनक कुधर केदार बीज सुंदर सुरमणि बर, इस पंक्ति में किस अलंकार की योजना हुई है? तो ऑप्शन बी अनुप्रास अलंकार की हुई है। कवि प्रिया किस रीतिकालीन कवि की रचना है? ऑप्शन डी केशव दास। कौन सा हो जाएगा? केशव दास।
और अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, जातिवाचक संज्ञा शब्द है। तो जातिवाचक संज्ञा शब्द क्या है? ऑप्शन ए डॉक्टर। क्या है? डॉक्टर। कौन सा काव्य संग्रह सूर्यकांत त्रिपाठी निराला का नहीं है? तो ऑप्शन डी पल्लव। बाकी के तीन है अनामिका, परिमल और राग विराग। निम्नलिखित में कौन सा शब्द संज्ञा है? तो ये हो जाएगा ऑप्शन बी क्रोध। कौन सा शब्द हमेशा बहुवचन में प्रयुक्त तो होता है? ऑप्शन सी प्राण। अगला है पी पट पीत मानहु तड़ित रुचि सुचि नवमु जनक सुतावरण। इस पंक्ति में किस अलंकार की योजना है? तो ऑप्शन डी उपमा अलंकार की। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, सा का उच्चारण स्थान क्या होता है? सा का उच्चारण स्थान होता है ऑप्शन ए तालु। निम्नलिखित में कौन ऊष्म व्यंजन वर्ण नहीं है? ऑप्शन डी रा। किस वाक्य में वचन का सही प्रयोग हुआ है? तो ऑप्शन डी हो जाएगा मेरे होश उड़ गए। मेरे होश उड़ गए, इसमें क्या हुआ है? सही वचन का प्रयोग हुआ है। महीप का संधि सही संधि विच्छेद क्या है? ऑप्शन डी मही धन ईप। गगनचुंबी किस प्रकार का समास है? ऑप्शन सी तत्पुरुष समास। कौन सा है? तत्पुरुष समास। ईद का चांद होना मुहावरे का जो सही अर्थ होता है वो क्या होता है? ऑप्शन ए कभी कभी दिखना। ईद का चांद होना मतलब कभी कभी दिखना। ईलोक का विपरीतार्थक शब्द निम्न में से क्या है? विलोम शब्द क्या है? ऑप्शन बी परलोक। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में कौन सा शब्द वर्तनी के आधार पर शुद्ध है? ऑप्शन डी अनिष्ट। उत्पत्ति के आधार पर कौन शब्द का भेद नहीं है? ऑप्शन डी बाकी के तीन है तत्सम, देशज और तद्भव। कन्नौजी हिंदी की किस उपभाषा की बोली है? तो पश्चिमी हिंदी।
श्री गुरु चरण सरोज रज निजमन मुकुर सुधारी, बरुनौ रघुबर बिमल जस जोदायक फल चारी। उपरोक्त पंक्तियों में छंद का जो प्रकार है वो कौन सा है? तो ऑप्शन ए दोहा छंद। नील सरोहु श्याम तरुण अरुण बारिज नयन, करौ सो मम उर्धाम सदा क्षीर सागर शयन। उपरोक्त पंक्तियों में छंद का प्रकार कौन सा है? ऑप्शन बी सोरठा छंद। और आज का लास्ट क्वेश्चन है, एक मयान में दो तलवार मुहावरे का अर्थ क्या है? ऑप्शन बी एक ही स्थान पर दो समान अधिकारी नहीं रह सकते। तो गाइस आज के इस वीडियो में इतना ही। Thank you, धन्यवाद।